सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी का दफ्तर है उसे खाली करने के आदेश दे दिए हैं। पंडित दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर आम आदमी पार्टी का मुख्यालय है, जो ये आप तस्वीरों में देख रहे हैं, 206 राउज एवेन्यू कोर्ट के बिल्कुल ठीक सामने दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर ये आम आदमी पार्टी का दफ्तर, जिसे 15 जून तक खाली करने के लिए कहा गया है। 15 जून तक की मोहलत इसलिए दी है क्योंकि लोकसभा चुनाव नजदीक है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि चुनाव के बाद आप इसे खाली कर दे। अब इसके पीछे की कहानी यह है कि दरअसल इस पार्टी दफ्तर के ठीक सामने राउज एवेन्यू कोर्ट है और ये जो जगह है जहां पर ये पार्टी दफ्तर है ये राउज एवेन्यू कोर्ट की ही जमीन है। ऐसे में इस जगह पर कोर्ट में कहा गया कि इस जगह पर हाई कोर्ट के कर्मचारियों के लिए आवासीय परिसर बनना है, इसलिए इसे खाली कराना होगा, यहां पर पार्टी दफ्तर नहीं चलाया जा सकता। तो अब सीधे तौर पर यह कह दिया गया है कि 15 जून तक इसको पार्टी दफ्तर को यहां से खाली करना होगा। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण बात यह भी कही है कि इसके लिए आम आदमी पार्टी केंद्र सरकार के सामने आवेदन कर सकती है कि उसे किसी और जगह पर जगह दी जाए ताकि वो वहां पर अपना पार्टी दफ्तर खोल सके और संबंधित विभाग को चार हफ्ते के अंदर आम आदमी पार्टी को इसका रिस्पांस भी देना होगा। आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल किए हुए लगभग एक साल का वक्त हो चुका है और एक साल से आम आदमी पार्टी अपने लिए दफ्तर खोलने के लिए एक जगह की डिमांड कर रही है केंद्र सरकार से, लेकिन वो अब तक नहीं मिली। इसके पीछे आम आदमी पार्टी ने कई बार ये कहा कि जानबूझकर उन्हें जगह नहीं दी जा रही क्योंकि राष्ट्रीय पार्टी को दफ्तर बनाने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से जमीन आवंटित की जाती है ताकि वो अपने दफ्तर बना सके, लेकिन अभी तक साल भर हो जाने के बाद भी जगह नहीं मिली। ऐसे में उन्हें मजबूरन इस जगह पर, ये जो छोटी सी जगह है जिसे बताया गया है जहां पर पार्टी दफ्तर चलाया जाता है, उस जगह पर अपना दफ्तर चलाना पड़ रहा है। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया है कि ये जगह खाली करनी होगी क्योंकि कोर्ट की जगह है, तो ऐसे में आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि अब केंद्र सरकार उन्हें जल्द से जल्द एक जगह आवंटित करे ताकि वहां पर वो अपना दफ्तर खोल सके। कैमरामैन निखिल रस्तोगी के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news, दिल्ली।